बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तारीख़ है जी अठारह फरवरी 2024। हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो थंबनेल से आपने देख ली है और सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है और सोना महंगा होने जा सकता है। इस वक्त गोल्ड मार्केट अप ट्रेंड में है। अगर आप वीकली फोरकास्ट की भी बात करें इंटरनेशनल मार्केट की तो Pakistan में आपके सामने है। गोल्ड मार्केट ने अपना एक लो लगाया, उसके बाद गोल्ड मार्केट फिर ट्रेंड पॉजिटिव दिख रहा है। अभी जो वीकली फोरकास्ट इंटरनेशनल स्पॉट मार्केट का जो लेवल है वो रेजिस्टेंस वो दो हज़ार पचहत्तर रुपये है और ट्रेंड इसका पॉजिटिव है। वीकली की लेवल की अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो वो दो हज़ार छब्बीस से दो हज़ार चालीस तक है। उसके बाद एक जो गोल्ड मार्केट का एक सालाना इजलास होगा उसमें रेट मुतय्यन होगा, दो हज़ार एक सौ होता है, दो हज़ार दो सौ होता है या दो हज़ार तीन सौ होता है, यानी इंटरनेशनल मार्केट तो अप ट्रेंड में रहेगी। लो लगता है। अब एक डिप लगा था उसमें काफ़ी ज़्यादा लोगों ने बाइंग भी की। मैंने भी कहा था कि इस वक्त पाँच तोला गोल्ड आपको ख़रीदना चाहिए और वो डिप लगा उसमें भी काफ़ी ज़्यादा लोगों ने बाइंग की है। सेलिंग प्रेशर उसमें नहीं था, बाइंग जो थे वो बहुत ज़्यादा थी क्योंकि अब भी लोग सेलिंग जोन में नहीं है। बाइंग कॉस्ट जो है वो बढ़ इस वजह से रही है क्योंकि गोल्ड की शॉर्टेज भी है और लोग ज़्यादा से ज़्यादा गोल्ड पे ख़रीदारी कर रहे हैं। उसके बाद टैक्स बार एसोसिएशन का भी एक आ, Pakistan के मईशत के लिहाज से एक तशवीशनाक बयान सामने आया जिसमें एक साल में जो वफाकी हुकूमत के मजमूई कर्ज़ में उसमें करीबन चौदह हज़ार एक सौ तीस अरब और बैरूनी कर्ज़ों में चार हज़ार सात सौ इक्कीस अरब रुपये का रिकॉर्ड इजाफ़ा हुआ, जिस पर उन्होंने तशवीश का भी इजहार किया। उसके बाद टैक्स एसोसिएशन ने कहा जी जब तक कर्ज़ों से छुटकारा हासिल नहीं किया जाएगा ये ये जो सांप है ये हमारी खुशहाली और आसूदगी को इसी तरह निकलता रहेगा। उसके बाद दूसरी बात यह कि Pakistan के अंदर आप देखें तो दिसंबर 2023 तक मजमूई कर्ज़े पैंसठ हज़ार एक सौ अठासी अरब की नई रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गए हैं, जो Pakistan के लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए। नई आने वाली हुकूमत इस तर्ज पर मनसूबाबंदी करे कि कम अज़ कम नए कर्ज़े लेने का सिलसिला रुक जाए, गैर मुल्की कर्ज़े उतारने के लिए स्कीमें लाई जाएँ जिसके लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को फैसिलिटीज़ देकर अट्रैक्ट किया जाए और Pakistan में मौजूद वसाइल रखने वाले लोगों को भी दावत दी जाए कि Pakistan के इस नाजुक सूरत हाल से उनको आगाह किया जाए। Pakistan आ, क्योंकि दिसंबर दो बाईस से दिसंबर तेईस तक मकामी कर्ज़ों में नौ हज़ार चार सौ नौ अरब रुपये का इजाफा हुआ और दिसंबर दो हज़ार तेईस तक हुकूमत के मकामी कर्ज़े बतालीस हज़ार पाँच सौ सतासी अरब रुपये हो। और उसके बाद अगर आप सियासी महाज की बात करें तो सियासी महाज का हल आ, का हल ना निकला तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी, क्योंकि दुआ करें कि मुल्क में कोई अच्छा नाम आ जाए और नया प्राइम मिनिस्टर जो बने, नया प्राइम मिनिस्टर वो Pakistan में कोई विज़न लेकर आए, क्योंकि जब तक कौमी असम्बली नहीं बन जाती, कौमी असम्बली में जो है वो वज़ीर ख़जाना नहीं आ जाता, कौमी स्पीकर नहीं आ जाता, Pakistan के रिफॉर्म्स के ऊपर बात करें, नई रिफॉर्म्स नहीं बन जाती जब तक, तो तब तक आईएमएफ और डॉलर और गोल्ड आपको तंग करेंगे और ये तंग करते जाएंगे। दुआ करेंगे मुल्क की बेहतरी हो, वरना अगर इसी तरह सियासी बेयकीनी रही तो गोल्ड आपको दो लाख चालीस हज़ार पे दोबारा मिलेगा, क्योंकि आईएमएफ आखिरी किस्त के मुज़ाकरात अभी क्योंकि फरवरी में होना थे, लेकिन Pakistan में क्योंकि इलेक्शन हुए हैं, इलेक्शन के बाद अभी नई हुकूमत मार्ज़ वजूद में आएगी, उसके बाद मार्च के दूसरे हफ्ते में हमारे मुज़ाकरात होने जाते हैं।
अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो Pakistan को एक इशारिया एक अरब डॉलर कर्ज़ मिल जाएगा और उसके बाद Pakistan को एक एक्सटेंडेड प्रोग्राम लेना पड़ेगा आईएमएफ से नया प्रोग्राम, जिसके लिए मज़ीद शर्तें होंगी, लेकिन वो Pakistan को अगर मिल जाता है तो 10 अरब डॉलर Pakistan को मिलेंगे, जिससे Pakistan दूसरे अपने जितने भी कर्ज़ हैं उनको अदा करेगा, रोल ओवर करवाएगा। उसके बाद उनके ऊपर 7,600 अरब रुपए सिर्फ सूद देना है Pakistan ने। और इसके अलावा जो हमारी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनी है वो बहरीन, कतर, ओमान, दूसरे जितने भी कंट्रीज़ हैं उनके साथ मुआहदे हुए हैं। और हाल ही में Pakistan ने जो अपनी कराची की पोर्ट है वो भी दुबई को सेल किए। तो इसी तरह प्राइवेटाइजेशन की बहुत सारी बात हो रही है। तो फ़िलहाल इन तमाम तर चीज़ों में थोड़ा सा टाइम है और गोल्ड मार्केट के अंदर ख़तरनाक सूरत हाल इस वक्त भी बरकरार है। तो अगर आप हमारी आ, ये इंफॉर्मेशन लेते हैं, अगर हमारी सजेशन लेते हैं कि इस वक्त देखें पैसा आपका गोल्ड आपने ख़रीदना है, लेकिन इस वक्त आपको गोल्ड में रहना चाहिए, 50% आपको गोल्ड मार्केट के अंदर एंटर रहना पड़ेगा अगर आपने अपने असासों को जूं का तूं रखना है। मज़ीद आप अपनी मर्ज़ी कर सकते हैं, दूसरी इन्फॉर्मेशन भी देख सकते हैं। मज़ीद इस तरह की अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें Pakistan And World TV के साथ। इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।